हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं बीए प्रोग्राम का सेमेस्टर जो सिक्स है हमारा, उसकी हिस्ट्री सब्जेक्ट को हम यहाँ पे discuss करेंगे। और World History है आपकी ये, और इसमें हमने पार्ट वन जो आपकी UNIT-1 है आज जो करने वाले हैं, इसका पार्ट वन जो हमने करा था उसमें हमने ये जाना था कि शीतयुद्ध क्या है। ठीक है, शीतयुद्ध जो है, शीतयुद्ध के दौरान जो विश्व जो है दो हिस्सों में बट गया था, ये हमने पढ़ा था। और शीतयुद्ध के उत्पत्ति के प्रमुख कारण क्या हैं, ये हमने पार्ट वन में पढ़ा था। आज जो है हमारा टॉपिक वो है शीतयुद्ध के प्रभाव, यानी इसके इम्पैक्ट क्या पड़ते हैं, इसको हम देखने वाले हैं। तो ये है हमारा subject issues in twenty century world history, यानी कि बीसवीं शताब्दी में कौन से मतलब World History के uh, विश्व इतिहास के कौन से प्रमुख मुद्दे रहे हैं, वो हम इस सब्जेक्ट में पढ़ेंगे। मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, एकलव्य स्टडी पॉइंट ये मेरा यूज़र नेम है। चलिए देखते हैं टॉपिक को। आज की इस वीडियो में हम टॉपिक को देखेंगे शीतयुद्ध का प्रभाव। लेकिन देखिए एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि ये ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पे शीतयुद्ध का क्या प्रभाव पड़ा ये बताइए, या तो आपसे सीधा ये पूछ लें कि शीतयुद्ध का प्रभाव बताइए, या फिर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर शीतयुद्ध का प्रभाव क्या है वो बताइए, तो आपको सेम ही आंसर लिखना है। या फिर इस तरीके से भी पूछ सकते हैं कि शीतयुद्ध के सामाजिक आर्थिक प्रभाव के बारे में चर्चा कीजिए। तो तीनों एक ही टॉपिक है, ध्यान से आपको देखना है, समझना है, ठीक है। चलिए बेसिक सा क्वेश्चन आपके सामने अगर मैं रख दूं कि शीतयुद्ध के क्या प्रभाव पड़े, तो सभी इसके कॉमन से आंसर देंगे। सब कहेंगे कि इस समय विश्व जो था वो दो गुटों में बट गया था, बिल्कुल सही है। आप बताओगे कि इस दौरान यूएनओ जो था वो शक्तिहीन हो गया था, यानी कि वो उतना ताकतवर नहीं रहा था, कहीं ना कहीं वो एक अखाड़ा बन चुका था। फिर आप कहोगे कि इस शीतयुद्ध के दौरान परमाणु युद्ध की संभावना का डर था, ठीक है, सैनिक संधियां बहुत ज़्यादा हुई थी, सैनिक गठबंधन हुए थे, तो ये तो बहुत मतलब कॉमन से पॉइंट हो जाएंगे। इससे आपका आंसर तो ठीक होगा, लेकिन एक ऐसा आंसर नहीं होगा आपका जो बहुत अच्छा इंप्रेशन डाले। इसके लिए आपको बहुत सारे अन्य पॉइंट भी लिखने होंगे, ठीक है। तो वो अन्य पॉइंट कौन से हैं वो मैं आपको यहाँ पर discuss करूंगा। देखिए ये जो है ये तो हम सारे के सारे एक्सप्लेन करेंगे, प्लस में दो तीन चार पॉइंट और भी आपको बताऊंगा जिससे आपका आंसर बहुत अच्छा बन सकता है। तो वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, शुरू करता हूँ, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट आपके सामने है कि विश्व का दो गुटों में बट जाना। सभी जानते हैं हम, आपको पता है कि जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ था, ठीक है, यानी 1939 से 45 में जो वर्ल्ड वॉर टू हुआ था ये 45 में ख़त्म हो गया था। इसके बाद क्या था कि दो महाशक्तियां सामने आई थी, सुपर पावर, एक तरफ यूएसए था, दूसरी तरफ यूएसएसआर था। इन्होंने दुनिया को दो हिस्सों में बांट लिया था, ठीक है। और बंटवारा कहाँ से हुआ था? यूरोप से हुआ था। यूरोप में जर्मनी जो है, जर्मनी जर्मनी को बांट दिया था दो हिस्सों में। जो पश्चिमी जो हिस्सा था वो यूएसए वाले खेमे में चला गया था और जो पूर्वी हिस्सा था वो यूएसएसआर वाले खेमे में चला गया था। ये हमने पढ़ा था, इतना हम समझ चुके थे। अब इसको और देखते हैं आगे। तो देखिए दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद शीत युद्ध का दौर शुरू हुआ, जो कि 1945 से लेके लगभग लगभग 1990 कई जगह इक्यानवे भी कहा जाता है और कई जगह 89 भी कहा जाता है। तो इसको मोटा मोटा हम 45 साल का समय मानते हैं, ठीक है। तो देखिए दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद शीत युद्ध का दौर शुरू हुआ जो कि लगभग 45 वर्षों तक था। और इस दौरान विश्व जो था वो दो गुटों में बढ़ चुका था। एक गुट हो जाएगा पश्चिमी गुट, पश्चिमी गुट जो था वो पूंजीवाद का समर्थक था जिसका हेड कौन था, यूएसए था। दूसरी तरफ दूसरा गुट था वो था पूर्वी गुट जिसको हम कहते हैं साम्यवादी समर्थक, इसका हेड कौन था, यूएसएसआर यानी कि सोवियत यूनियन, सोवियत संघ भी कह सकते हो आप इसे, ठीक है। तो इन दोनों सुपर पावर के बीच में दुनिया जो थी दो हिस्सों में बढ़ चुकी थी। इन दोनों गुटों के बीच में क्या था, संघर्ष था, प्रतिस्पर्धा थी, कंपटीशन थी, एक दूसरे से ज़्यादा ताकतवर बनने का, एक दूसरे से ज़्यादा हथियार इकट्ठे करने का, ठीक है। और युद्ध की संभावना भी पूरे के पूरे 45 वर्षों तक बनी रही इनके बीच में। तो ये हुआ था इसका प्रभाव। तो ये है बिल्कुल आसान सा आंसर। इसके बाद चलते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट जो है वो है कि परमाणु युद्ध की संभावना का डर। अब देखिए इस दौरान एक महत्वपूर्ण घटना ये थी कि दोनों जो पावर थी, सुपर पावर, एक तरफ यूएसए दूसरी तरफ यूएसएसआर, दोनों ने क्या किया, ज़्यादा से ज़्यादा जो वेपन्स थे, जो हथियार थे, वो इकट्ठे करने शुरू कर दिए, ठीक है। दोनों ही इस होड़ में लग गए थे और दोनों ने इतने ज़्यादा हथियार इकट्ठे कर लिए थे, इतने ज़्यादा हथियार बना लिए थे। अगर मान लो इनके बीच में कोई युद्ध हो जाता ना, अभी तो केवल संभावना थी, ठीक है, मान लो रियल में अगर इनके बीच में युद्ध हो जाता तो ये तीसरा विश्व युद्ध बनता, ठीक है, थर्ड वर्ल्ड वॉर बन जाता। और ये इतना भयानक होता कि दुनिया में शायद ये भी पता कर पाना पॉसिबल नहीं था कि विजयी कौन हुआ है, यूएसए जीता है या यूएसएसआर जीता है, क्योंकि भयंकर तबाही मच जाती। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तो देखिए परमाणु युद्ध की संभावना का डर, यानी कि एक ऐसी संभावना बन गई थी जिसमें ये डर बैठ गया था कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि परमाणु युद्ध हो जाए। तो इसको समझते हैं। देखिए शीत युद्ध के परिणाम स्वरूप परमाणु हथियार एवं अन्य हथियारों को बढ़ाने की होड़ लग गई थी। दोनों जो सुपर पावर थी वो एक दूसरे से अधिक ताकतवर होना चाहती थी। यूएसए चाहता था मैं ज़्यादा ताकतवर हो जाऊं, यूएसएसआर चाहता ता, चाहता था कि वो ज़्यादा ताकतवर हो जाए। इनके बीच में कंपटीशन हो गया था। अमेरिका ने सन 1945 में, 1945 में जापान के दो शहरों पे जो हिरोशिमा और नागासाकी है, इस पे परमाणु अटैक करके दिखा भी दिया था कि उसके वो कितना ताकतवर हो चुका है, ठीक है। इससे ये साबित हो चुका था कि अगर तीसरा विश्व युद्ध हो जाएगा ना तो वो परमाणु युद्ध होगा, और परमाणु युद्ध होगा तो समझ जाओ कितना भयानक होगा, क्योंकि जो जापान के शहर हिरोशिमा और नागासाकी पे जो परमाणु बम गिराए गए थे वो काफ़ी कम क्षमता के थे। उनकी क्षमता थी पंद्रह से इक्कीस किलोटन के आसपास, जो कि बहुत मतलब छोटे माने जाते हैं। आज के समय में अगर हम बात करते हैं, बाद के समय में, तो इनके पास 500 500 हज़ार हज़ार किलोटन क्षमता वाले परमाणु बम तैयार थे। जब इतने कम क्षमता वाले परमाणु बम ने जापान में इस लेवल की भयंकर तबाही मचा दी थी, तो अगर और ज़्यादा बड़ा युद्ध होता तो सोचो क्या होता दुनिया में, शायद कोई देश ही नहीं बचता, ऐसा हो जाता। तो आप समझ रहे हो कि परमाणु युद्ध की संभावना जो थी वो बन चुकी थी और उसका डर जो था वो पूरी दुनिया में देखने को मिल रहा था। तो सेकंड पॉइंट हो जाएगा।
थर्ड पॉइंट देखिए, शीत युद्ध ने दुनिया में सैनिक संधि और सैनिक गठबंधनों को जन्म दिया। बिल्कुल, क्योंकि आपको पता है यूएसए और यूएसएसआर, इन्होंने क्या करा, दुनिया के छोटे छोटे देशों को अपने में अपने में शामिल करना शुरू कर दिया। इन्होंने क्या करा, कई सारे सैनिक जो समझौते थे वो किए, जैसे कि आपने पढ़ा होगा नाटो, वार्सा, सीटो, सेंटो, ये सारी संधियां ऐसी ही तो थी। तो समझते हैं, देखिए शीतयुद्ध के दौरान नाटो, सीटो, सेंटो, वार्सा जैसे कई सारे सैनिक संगठन जो थे इनका जन्म हुआ और इससे जो निशस्त्रीकरण के जो प्रयास थे उसको नुकसान पहुंचा। क्योंकि देखो निशस्त्रीकरण का मतलब क्या था कि हथियारों को कम करना या हथियार, कई खतरनाक हथियारों पर रोक लगाना, यही होता है। लेकिन अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे तो हथियार बढ़ाए जा रहे हैं, यानी कि दोनों में होड़ लग गई है ज़्यादा से ज़्यादा हथियार पाने की। तो ऐसे में निशस्त्रीकरण का जो प्रयास था उसको भी नुकसान पहुंचा, ठीक है। और दोनों महाशक्तियों और उनके गठबंधन वाले देशों के बीच में तनाव की स्थिति पैदा हो गई थी और ये आगे भी लगभग 45 साल तक बरकरार रही। हमेशा मतलब डर लगता था कहीं ऐसा ना हो जाए कि युद्ध हो जाए दोनों के बीच में। तो ये पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा और इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। अगला है फोर्थ पॉइंट, यूरोप का बंटवारा। देखो शीत युद्ध के कारण ही ये हुआ, क्योंकि यूएसए और यू, जो यूएसएसआर था दोनों ही चाहते थे कि दुनिया में उनका वर्चस्व कायम हो। ऐसे में छोटे छोटे देशों को वो अपने में शामिल करना शुरू कर दिया था उन्होंने। इसके लिए क्या करा, दुनिया का बंटवारा कर दिया। इन्होंने यूरोप का बंटवारा किया और जो जर्मनी है यहाँ से बंटवारा हुआ था। और जर्मनी जो है इसने ही सबसे ज़्यादा नुकसान भी जो था वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे झेला था, ठीक है। तो क्योंकि ये एक तरह से यहाँ पे बॉर्डर बन चुका था, इसके एक तरफ यूएसए था, दूसरी तरफ जो था वो यूएसएसआर वाला गुट था। तो ऐसे में ये जो बंटवारा था ये यहाँ पे देखने को मिलता है। तो आप यहाँ पे एक पॉइंट और लिखेंगे इस बंटवारे को एक्सप्लेन करते हुए कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो था उसके बाद जब दोनों महाशक्तियों के बीच में प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन बढ़ गया था, तो ऐसे में यूरोप का बंटवारा कर दिया गया। यूरोप में जर्मनी को दो हिस्सों में बांट दिया गया। ये दोनों महाशक्तियों के बीच में विभाजन का प्रमुख प्रतीक रही है। आपको पता है कि दोनों महाशक्तियों के बीच में विभाजन का जो प्रतीक था वो यही बंटवारा था, क्योंकि यहीं से दो हिस्सों में दुनिया बढ़ चुकी थी, ठीक है। एक तरफ पूंजीवादी दुनिया, दूसरी तरफ साम्यवादी दुनिया। तो ये आपको पहले भी बताया जा चुका है। पांचवा पॉइंट देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ का कमजोर होना। जो यूएनओ था इस समय में ये कमजोर हो चुका था। कैसे कमजोर हो चुका था? क्योंकि देखो दोनों तरफ सुपर पावर सुपर पावर थी यूएसए और यूएसएसआर, और यूएसए के खिलाफ तो कभी भी यूएनओ आपको वैसे भी नहीं दिखेगा, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा मतलब इसको फंड मिलता है अगर यू, इसको यूएनओ को, संयुक्त राष्ट्र संघ को, तो वो यूएसए के द्वारा मिलता है। ये उसकी ज़मीन पे भी स्थापित है और यहाँ पे रहने वाले, यहाँ पे काम करने वाले जो सबसे ज़्यादा जो ब्यूरोक्रेसी या कर्मचारी जो हैं वो भी यूएसए से ही हैं, और यूएसए के पास वीटो पावर भी है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं इसको कमज़ोर बना रही हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं।
शीतयुद्ध ने संयुक्त राष्ट्र संघ की भूमिका में कमी कर दी, क्योंकि अब ये इन महाशक्तियों के खिलाफ कोई फैसला नहीं दे पा रहा था। अब अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर संयुक्त राष्ट्र संघ दोनों महाशक्तियों के फैसलों पर निर्भर हो गया था, ठीक है। जो महाशक्तियां फैसला करेंगी कहीं ना कहीं यूएनओ के की भी उसी पे हाँ होती थी, ठीक है। यूएनओ उनके खिलाफ कभी भी कोई फैसला नहीं दे पाता था। तो संयुक्त राष्ट्र संघ चाह रहा चाह कर भी मतलब अमेरिका के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा पाता था। संयुक्त राष्ट्र संघ समस्याओं के समाधान का मंच ना होकर मात्र एक दर्शक बनकर रह गया। अब क्या था भाई, जो यूएनओ है इसका काम क्या है, विभिन्न देशों के बीच में जो युद्ध होते हैं उसको रोकना, समझौता करवाना, समस्याओं पर बातचीत करके बातचीत के जरिए सुलझाना, यही काम था यूएनओ का। लेकिन यहाँ पे ये इस, इस काम में बिल्कुल फेल रहा, ये एक दर्शक बनकर रह गया था केवल, ठीक है। तो ये हो जाएगा पांचवा पॉइंट। अगला पॉइंट है हथियारों की होड़। तो ये तो हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ लिया था, आपको पता है दोनों जो सुपर पावर थी उनके बीच में होड़ लग गई थी कि कौन कितने ज़्यादा हथियार इकट्ठे कर लेगा। तो ये विश्व शांति के लिए एक बहुत बड़ी समस्या थी। दोनों महाशक्तियों ने अपने सैनिक शक्ति को बढ़ाने के लिए आधुनिक हथियार जो थे उसको बढ़ाया, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया। इससे विश्व के सामने परमाणु युद्ध का खतरा हो गया कि अगर मान लो इतने सारे हथियार बढ़ा रहे हैं, गलती से भी अगर युद्ध हो जाता है तो वो बहुत भयानक होगा। सातवां पॉइंट देखिए, गुट निरपेक्ष आंदोलन की आवश्यकता। यस, कुछ देश ऐसे हैं जिनको ये आवश्यकता महसूस हुई। अब समझिए क्या हुआ कि ये बात है 1945 से लगभग लगभग 1990-91 के आसपास की, ठीक है। तो इस बीच में क्या थे, कई ऐसे देश थे जो कि एशिया के, अफ्रीका के देश थे जो कि आज़ाद हुए थे। उसी में भारत, अगर हम भारत की बात करें तो भारत भी आज़ाद हुआ था, भारत भी आपको पता है 1947 में आज़ाद हुआ था। श्रीलंका की बात करें तो 1948 में आज़ाद हुआ था। ऐसे अगर हम अफ्रीकी देशों की बात करें तो कुछ देश भी इसी दौरान आज़ाद हुए थे। अब इनके सामने समस्या क्या थी? अब देखो, इनके सामने समस्या ये थी कि दुनिया को दो हिस्सों में बांट लिया, एक तरफ यूएसए, एक, एक तरफ यूएसएसआर। इनके सामने ऑप्शन ये ये है कि या तो तुम यूएसए वाले गुट में शामिल हो जाओ या तुम इस वाले गुट में शामिल हो जाओ, यूएसएसआर वाले में, ठीक है। यही दो ऑप्शन थे इनके सामने, किसी एक गुट में शामिल होना था और शामिल होने से तुम्हें क्या मिलेगा, उसकी तरफ से आर्थिक सहायता मिल जाएगी, हथियार मिल जाएंगे, मदद मिल जाएगी, ये बातें थी। लेकिन ऐसे में एक बहुत बड़ा खतरा था इनके सामने। मान लो कोई देश यूएसए वाले ग्रुप में शामिल हो जाता है तो क्या वो कभी यूएसए के खिलाफ कोई फैसला ले पाएगा? नहीं ले पाएगा। क्यों? क्योंकि वो उसके गुट में शामिल है। मान लो कोई देश यूएसएसआर वाले गुट में शामिल है, क्या वो उसके खिलाफ फैसला ले पाएगा? बिल्कुल नहीं ले पाएगा। क्यों? क्योंकि वो उसके गुट में शामिल है और उसको उसकी बातें माननी है। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं दोबारा से गुलाम होने वाली स्थिति बन जाती। तो ऐसे में इन देशों को महसूस हुई कि कहीं ना कहीं हमारे पास एक ऐसा ऑप्शन होना चाहिए जो हमें दोनों महाशक्तियों की खेमेबंदी से बचा ले। तो यहाँ पे समझिए अब इसको अच्छे तरीके से। शीत युद्ध ने गुटनिरपेक्ष आंदोलन को एक आधार दिया, क्योंकि जो देश इस समय में औपनिवेशिक चंगुल से आज़ाद हुए थे उनके सामने फिर से महाशक्तियों के शामिल महाशक्तियों में शामिल होकर अपनी आज़ादी को खोने का, ठीक है, यहाँ पे ये जो होना लिखा है ना, यहाँ पे खोने का आएगा, आज़ादी को खोने का खतरा मंडरा रहा था। इन्हें डर लग रहा था कहीं ऐसा ना हो जाए फिर से हमें कहीं ना कहीं दोबारा से गुलामी झेलनी पड़े, ठीक है।
तो ये समस्या इनके सामने थी। ऐसे में इन देशों को ऐसी ज़रूरत महसूस हुई कि उन्हें दोनों महाशक्तियों के खेमे से अपने आप को दूर रखना चाहिए। इससे क्या होगा, ये आज़ाद रहेंगे और अपने फैसले अपने अनुसार ले पाएंगे, ठीक है। तो ऐसे में फिर गुटनिरपेक्ष आंदोलन की नींव रखी गई और इसमें बहुत सारे देश जो थे, जो नव स्वतंत्र देश थे, ज़्यादातर वो देश शामिल हुए थे जो नए नए आज़ाद हुए थे, ठीक है। इसको हम नव स्वतंत्र देश कह सकते हैं। तो ये देश इसमें शामिल हो गए, तो ये सेवन्थ पॉइंट हो जाएगा। आठवां पॉइंट देखिए, नव उपनिवेशवाद का जन्म, ये भी महत्वपूर्ण है क्योंकि देखिए शीत युद्ध के दौरान नव उपनिवेशवाद का जन्म हुआ। नव उपनिवेशवाद का मतलब है कि जब कोई विकसित देश विकासशील देशों के अंदरूनी मामलों में उनको आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से फिर से प्रभावित करने लग जाए कहीं ना कहीं, तो उसे नव उपनिवेशवाद कहा जाता है। तो ऐसा हुआ क्योंकि विकसित देश जिन्होंने छोटे देशों को हथियार और सुरक्षा का वायदा किया था, देखो यूएसए और यूएसएसआर, इन्होंने जिन देशों को अपने में शामिल किया था उनको क्या वादा किया था? वादा ये था कि हम तुम्हें हथियार दे देंगे, हम तुम्हें सुरक्षा दे देंगे, हम तुम्हारी सहायता करेंगे, ठीक है। तो इस लालच में जो देश इसमें शामिल हो गए थे तो उनके सामने कहीं ना कहीं फिर से खतरा था कि अब उनको जो भी फैसले लेने हैं वो उनके अकॉर्डिंग ही लेने हैं, उनके खिलाफ नहीं जा सकते। तो ऐसे में इन्होंने हथियार और सुरक्षा का वायदा का जो लालच दिया, उसके बाद ये उनके आंतरिक मामलों में भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से अगर हम देखें कहीं ना कहीं तो हस्तक्षेप करने लगे थे, ठीक है। इस प्रकार ये कहा जा सकता है कि शीत युद्ध के कारण नव उपनिवेशवाद का जन्म भी हुआ था। इसके बाद देखिए नौवां पॉइंट, भय, आतंक और अविश्वास की भावना बढ़ी थी। शीत युद्ध के ने विभिन्न राष्ट्रों के बीच में डर, आतंक और अविश्वास की भावना को बढ़ा दिया था। शीत युद्ध के कारण क्या हुआ था, हमेशा मतलब ये भय बना रहता था कि कहीं तीसरा विश्व युद्ध ना हो जाए, तो ये डर भी था। अब यहाँ पे एक चीज़ और आपको याद रखनी है, देखिए मैंने पॉइंट यहाँ पे कम लिए, मतलब एक्सप्लेनेशन कम किया है, आप दो चार लाइन और ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकते हैं इसको समझ कर, ठीक है, आपको खुद से एक्सप्लेन करनी है। अब चलते हैं आखिरी पॉइंट पे, दसवां पॉइंट, यूरोपीय देशों में शीत युद्ध का आर्थिक प्रभाव, कि क्या आर्थिक प्रभाव पड़ा था इसे भी समझिए। देखिए शीत युद्ध ने पश्चिमी देशों में तेजी से आर्थिक पुनरुत्थान किया। इस समय क्या हुआ था कि विभिन्न यूरोपीय देश के बीच में आर्थिक सहयोग बढ़ रहे थे और अमेरिका, आपको पता होगा कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था तो जर्मनी को काफ़ी नुकसान हुआ था। जर्मनी दो हिस्सों में बढ़ चुका था, एक था पूर्वी और एक था पश्चिमी, यानी ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। ईस्ट वाला जो था वो यूएसएसआर के ग्रुप में था, ये हमने पढ़ा था, और वेस्ट वाला जो था वो यूएसए के ग्रुप में था, ये हमने पढ़ा था। तो यूएसए ने क्या करा, इस वेस्ट जर्मनी यानी वेस्ट यूरोप, आप इसको मान लो, यूरोप ही मान लो, वेस्ट यूरोप वाले हिस्से को दोबारा से मतलब दोबारा से उसको खड़ा करने के लिए, उसको दोबारा से मजबूत बनाने के लिए यूएसओ ने यूएसए ने बहुत भयानक मदद करी, बहुत पैसे दिए, बहुत मतलब आ, अपना मतलब कहीं ना कहीं पैसा लगा दिया इस पर। तो मार्शल योजना के तहत हुआ था ये सब। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इससे इनको आर्थिक सहायता भी दी गई, यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन भी इसी समय बना था, ठीक है। इन देशों के बीच में आपस में इन्होंने व्यापार समझौते भी कई सारे कर लिए थे। तो ये कुछ पॉइंट यहाँ पे बन जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखने हैं। तो 10 पॉइंट मैंने आपको बताए, आपको दसों के 10 अच्छे तरीके से याद करने हैं। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, वहाँ पे आपको इस ये जो वीडियो में पढ़ाया जा रहा है इसके नोट्स का लिंक दे दिया जाएगा, तो आप उस लिंक पे जाके नोट्स को भी पढ़ सकते हो, ठीक है। एकलव्य स्नातक 1 इस नाम से हमारा एक टेलीग्राम पे ग्रुप है, वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।